पहली बात तो गवर्नर को एक मर्यादा में रहना चाहिए। भारत का संविधान जो है इलेक्टेड लोगों को एम्पावर करता है। पंजाब की सरकार तीन करोड़ लोगों ने अपने मत के अधिकार को यूज करते हुए चुनी है और गवर्नर का, गवर्नर साहब का इस तरीके से धमकाना, वार्न करना और प्रेसिडेंट रूल लगाने की जो धमकी देना है, ये रियल सेंस में जो बीजेपी का एजेंडा है गवर्नर साहब के मुंह पे आ गया है। गवर्नर साहब को मैं कहना चाहता हूं, अगर प्रेसिडेंट रूल लगाना है तो मणिपुर में लगाए भाजपा, जहां कत्लेआम हो रहा है, लड़कियों के साथ रेप हो रहे हैं। प्रेसिडेंट रूल लगाना है तो हरियाणा में लगो, जहां लोगों को कम्युनिटियों के नाम पर लड़ाया जा रहा है। पंजाब सरकार कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रेमवर्क के अंडर और जो संविधान के उनको ताकत दी उसमें रहकर काम कर रही है। गवर्नर साहब का एक ही एजेंडा है कि भाजपा के जो एंटी, जहां जहां नॉन बीजेपी रूल्ड गवर्नमेंट है वहां इलेक्टेड सरकारों को परेशान कैसे करना है, उसी एजेंडे को जो है गवर्नर साहब आगे बढ़ा रहे हैं। गवर्नर साहब को हम वार्निंग करना चाहते हैं, आप इस तरीके से चुनी हुई सरकारों के काम में दखलंदाजी ना दें।
उन्होंने वार्निंग वार्निंग कर रहे हैं सरकार की तरफ से, तो कैसे कहा?
नहीं तो ये सरकार लोगों ने चुनी है, नॉमिनेटेड नहीं है, इसे इलेक्टेड गवर्नर नॉमिनेटेड है।
वो कह रहे कि मेरा कॉन्स्टिट्यूशन
गवर्नर सिर्फ और सिर्फ बीजेपी के स्पोक्स पर्सन की तरह काम कर रहे हैं, जो इस देश की डेमोक्रेटिक और कॉन्स्टिट्यूशनल जो हमारा प्रिंसिपल है उसके अगेंस्ट है।
तो किस तरह से ले रहे हैं इस लेटर को आप?
डेफिनेटली पंजाब सरकार कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रेमवर्क के अंडर रहकर काम कर रही है और इनकी इन धमकियों की हम परवाह नहीं करते। और ये सच्चाई बाहर आई है क्योंकि बीजेपी, जहां बीजेपी की सरकारें नहीं बन पाती, दिल्ली में देखिए आपने दिल्ली की सरकार की ताकतें खत्म कर दी, वहां एक बिल ला के, और इसी तरीके से ये साजिश रचना चाहते हैं पंजाब के खिलाफ, लेकिन इनको पता नहीं है पंजाबियों के इतिहास और पंजाब का। ये अपनी जो इनकी साजिशें हैं इनमें कामयाब नहीं होने देंगे।